जिसे आप प्यार समझ रहे हैं वो आकर्षण तो नहीं। In this video I am going to explain five important point so you can easily identify कि ये लव है या अट्रैक्शन है, ये प्यार है या आकर्षण है। आपको पांच ऐसे मैं पॉइंट्स बताऊंगी जिससे आप बहुत आसानी से आइडेंटिफाई कर पाओगे कि आपको सच में ट्रू लव मिला है या बस ये एक आकर्षण है। क्योंकि जो लव है ना वो यूनिवर्स की फ्रीक्वेंसी होती है। लव बहुत ही प्योर चीज़ है और आजकल हम देखते हैं पता नहीं मूवी की वजह से या सॉन्ग्स की वजह से छोटे छोटे बच्चे बोलते हैं वी फॉल इन लव। बहुत सारे लोग बोलते हैं हम लव को समझ चुके हैं, बट लव को समझना इतना आसान नहीं है और बहुत कम लोग होते हैं जिन्हें ट्रू लव मिलता है। तो are you excited? I know you all are excited. चलिए मैच करते हैं और अगर आपको ट्रू लव मिला है तो आप मुझे ज़रूर बताएंगे। एक बहुत खूबसूरत इंसान है, आप चाहते हैं कि आपको वो मिल जाए, आपका पार्टनर बन जाए, आपको वो मिल जाता है और आपका वो पार्टनर भी बन जाता है। लेकिन सोचिए अगर उसका बिहेवियर अच्छा ना हो, उसका नेचर अच्छा ना हो, वो कभी आपके इमोशन को समझे ही ना, वो कभी आपको वैल्यू ना दे, आप उससे केयर करें पर वो कभी आपकी केयर ना करे, आपके इमोशन की केयर ना करे और आपसे तो अटेंशन चाहे पर कभी आपको अटेंशन ना दे, तो ऐसा इंसान चाहे कितना ही खूबसूरत बाहर से क्यों ना हो, लेकिन एक टाइम के बाद आपको उसकी खूबसूरती भी पसंद नहीं आएगी। तो लव के लिए कभी भी ये रीज़न नहीं हो सकता। तो अगर ये रीज़न है तो वो लव नहीं है, अट्रैक्शन है। पॉइंट नंबर टू है कि आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि लव है या अट्रैक्शन है। पॉइंट नंबर टू है कि टाइम के साथ जो लव है वो और मैच्योर होता है और ज़्यादा बढ़ता है। जैसे जैसे आपके रिलेशनशिप में टाइम बढ़ेगा वैसे वैसे आपका प्यार और ज़्यादा बढ़ेगा। समटाइम ये भी देखा जाता है कि दो पार्टनर सालों तक बात नहीं करते हैं, एक दूसरे से बिल्कुल कम्युनिकेट नहीं करते, फिर भी अगर उनका लव है तो वो और ज़्यादा मैच्योर हो जाता है और ज़्यादा बढ़ जाता है। चाहे उनका बिल्कुल कम्युनिकेशन ना हो, पूरी तरीके से कम्युनिकेशन बंद कर दिया जाए, फिर भी वो टाइम के साथ बढ़ेगा, टाइम के साथ ग्रो करेगा उनका रिलेशन। लेकिन अगर ये अट्रैक्शन है तो जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा उनका जो अट्रैक्शन है वो कम होता जाएगा, या फिर जिसे वो लव समझ रहे हैं वो टाइम के साथ कम होता जाएगा। जैसे आजकल हम बोलते हैं कि बोर हो गया पर्सन, तो बोर तभी होगा जब वो अट्रैक्शन था। जैसे ही अट्रैक्शन ख़त्म हुआ, अट्रैक्शन की वॉल हटी तो वो ख़त्म हो गया। लेकिन प्यार अट्रैक्शन नहीं है, वो हमेशा बढ़ेगा, वो कभी कम नहीं हो सकता। जितना टाइम बढ़ेगा उतना प्यार बढ़ेगा। पॉइंट नंबर थ्री है, अगर ट्रू लव है तो वो बंधन से आज़ादी देता है, बंधनों से मुक्ति देता है। लेकिन अगर वो बस अट्रैक्शन या एक कॉन्ट्रैक्ट है तो वो हमेशा बांधने की कोशिश करेगा। इसका मैं आपको एग्जाम्पल दूँ जैसे अगर ये लव नहीं है तो क्या करेगा कि आपको अपने फैमिली छोड़ दो, आप अपने दोस्तों को छोड़ दो, आप जॉब मत करो, आप बाहर मत जाओ, आप इनसे बात मत करो, आप उनसे बात मत करो। ये सब रोकना जो आपकी ग्रोथ को रोके वो लव नहीं हो सकता। क्योंकि इस दुनिया में अगर आपको सबसे ज़्यादा कोई प्यार करता है तो वो होती है आपकी माँ। लेकिन जब माँ बच्चे को स्कूल भेजती है, उसे पता होता है कि वहाँ पे बहुत सारी बच्चे को मुश्किलें हो सकती हैं, बहुत सारी उसके लिए कठिनाइयाँ हो सकती हैं, लेकिन फिर भी जो माँ होती है वो बच्चे को स्कूल भेजती है, पढ़ने के लिए दूसरे शहर भेजती है, नौकरी के लिए दूसरे देश भेजती है, क्योंकि माँ को पता है बच्चा जब बाहर जाएगा तो उसका ग्रोथ होगा, उसका विकास होगा, वो आज़ादी देती है बच्चे को, तो वो बंधन से मुक्त करती है, तभी उसका बच्चा सीख पाता है इस संसार को। इसलिए जो अगर आपको मुक्त करता है वो प्यार है, जो आपको बांध के जकड़ के रखता है, आपकी ग्रोथ को रोकता है, आप नई चीज़ें सीख ना सको इससे रोकता है, तो वो लव नहीं हो सकता। पॉइंट नंबर फोर है परफेक्शन। पॉइंट फोर हमारा परफेक्शन पे है। कहते हैं कि हमें परफेक्ट पार्टनर चाहिए, हमारा रिलेशनशिप परफेक्ट होना चाहिए। तो देखिए, इस थ्री डी वर्ल्ड में कुछ भी परफेक्ट नहीं होता, कोई भी इंसान 360 डिग्री परफेक्ट नहीं हो सकता। हर इंसान में कुछ अच्छाई है, कुछ बुराई है, क्योंकि ऐसा इस कलयुग में कोई इंसान होता ही नहीं जो हंड्रेड परसेंट परफेक्ट हो। क्या आप पूरी तरीके से परफेक्ट हो? नहीं, हर इंसान में कुछ अच्छाई है, कुछ बुराई है। तो इसी तरीके से रिलेशनशिप में भी कुछ अच्छा होता है, कुछ बुरा होता है। कुछ लोग बोलते हैं कि हमारे रिलेशनशिप में कभी झगड़े नहीं होते, कभी आर्ग्यूमेंट नहीं होते, सब कुछ एकदम परफेक्ट है। तो अगर सब कुछ परफेक्ट है तो उसका मतलब कुछ प्रॉब्लम है, वो लव नहीं है। देखिए, जहाँ पे लव होगा ना, वहाँ पे कहीं ना कहीं मतभेद भी होता है, कई बार रूठना मनाना भी होता है, वो भी लव का एक फॉर्म है। आप अगर राधा कृष्ण को मानते हैं, वहाँ पे भी आपने देखा है रूठना मनाना होता है। तो अगर ये चीज़ की कमी है आपके में, कोई कभी रूठता ही नहीं है, कोई कभी किसी को मनाता ही नहीं है, सब कुछ परफेक्ट है, उसने आपको छोड़ रखा है, आपने उसको छोड़ रखा है, तो इसका मतलब कोई कमी है, वो लव नहीं है, वो एक कॉन्ट्रैक्ट है। क्योंकि प्यार तो वो किसी पर्सन को ट्रू लव करते हैं तो not see you in pain, वो पर्सन या आप जिसे प्यार करते हैं वो कभी भी उस इंसान को दुख में, तकलीफ़ में नहीं देख पाएगा। समटाइम रिलेशनशिप ब्रेकअप हो जाता है, उसके बाद भी अगर इंसान आपको सच में प्यार करता है तो वो किसी भी कंडीशन में आपको तकलीफ़ में नहीं देख पाएगा, आपके आंसू नहीं देख पाएगा, आपका पेन नहीं देख पाएगा। लेकिन वो अगर जस्ट अट्रैक्शन था या एक कॉन्ट्रैक्ट था तो वो पर्सन आपको छोड़ के चला जाएगा, उसे आपकी तकलीफ़ से, आपके आंसुओं से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो अपनी लाइफ में बहुत आसानी से मूव ऑन कर जाएगा, क्योंकि उसके लिए बस ये एक कॉन्ट्रैक्ट था, एक आकर्षण था। जैसे ही वो आकर्षण की वॉल गिरेगी, ख़त्म होगी, वो चला जाएगा।
उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर ये ट्रू लव है तो वो पर्सन कभी भी कितना भी बोल ले वो आपको छोड़ नहीं पाएगा, लाख गलतियों के बाद भी वो आपको तकलीफ़ में नहीं देख पाएगा। तो ये है 5 पॉइंट जिससे आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये सच में लव है या आकर्षण है। क्या आपको ट्रू लव मिला है? अगर मिला है तो कमेंट में ज़रूर बताइए।